नमस्ते इंडिया मैं हूं रोयत आप देख रहे है नैच्राल बॉड़ी बिलिंग दोस्तों मैं हूं एक नैच्राल एथलीट एक फिटनेस मोटिवेटर दोस्तों अगर अभी तक हमारा चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किये तो मैंकिर सब्सक्राइब कीजिए और बेल दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं फैट-लॉस मिश्टिक्स के बारे में जो लोग अक्सरी करते रहते हैं बहुत सरे लोग एकसराइज करते हैं डाइट भी फोलो करते हैं मगर उनके जो फैट-लॉस वह ज्यादा नहीं होता है मगर कुछ दिन के बाद वो रुक जाता है और वो जो प्रोसेस है, fat loss का वो long हो जाता है, delay होता है, तो कैसे उसे overcome करें और fat loss को सही तरही कैसे, कैसे आप कर पाएं, सारे information में आपको दूँगा, प्लीज आप end तक इस वीडियो को देखते रहें, number one, low cards, दोस्तों, बहुत सही लोगों में देखा हूँ कि लाइट में कार्ब बहुत ही लो रहता है, आप certain period में आप fat loss कर सकते हैं, जी हाँ, मैं आपको बोल दूँँ कि आप fat loss कर सकते हैं कार्ब डाइट में, मगर दिन के बाद आपका जो fat loss का जो process है, वो रुख जाता है, अगर ऐसे भी आप low carb में जाता हैं, तो आपका metabolic rate जो है, वो slow हो सकता है, अगर metabolic rate अपका slow हुआ, जो आपका fat loss process है, उसमें ये problem कर सकता है, नबर टू, using fat burners, गाइज मैं बहुत सारे लोगों को देखा हूँ कि fat loss करने के लिए वो fat burner का यूज करते हैं, जो की गलत है, fat burner guys, आपको कभी भी fat को घड़ाता नहीं है, तो fat burner में caffeine होता है, तो ये आपको energy देता है, exercise लगाने के लिए, तो ये कोई fat burn नहीं करता है आपका, ये आपका metabolism को fast करता है, और मैं आपको सचा में बता दूँ कि, ये कोई magic pill नहीं है, अगर आपका diet पूरी तरह से clean नहीं हो, proper नहीं हो, तो ये कभी भी काम नहीं करेगा, नमर 3, do too much cardio, दोस्तों बहुत सारे लोगों को मैं देखा हूँ कि, ट्रेड बीन में भागते रहते हैं, साइटिंग करते हैं, वैटल रोग से, बहुत सारे वार्पोट करते हैं, मगर मैं आप सभी को बोल देना चाहता हूँ कि, अगर आप too much cardio कर रहे हैं, तो आप कभी भी fat loss नहीं कर सकते हैं, आप सोचते हैं कि, मैं अगर ज्यादा calories burn करूँगा, तो मैरा body fat drop गा, यहां यह सही है, बट आप अगर बहुत सारे cardio करते रहेंगे, कुछ दिनका बाद फिर आपका body adapter लेगी, वो exercise training process को, work training protocol को आपका body adapt कर लेगी, वहां पर आप fat loss और नहीं कर पाएंगे, रुख जाएगा, वो process आपका रुख जाएगा, काडियो मिक करें और उसके साथ आप बागी workouts को भी ध्यान में रखें, 4. Do belly workout, दोस्तों, बहुत सारे लोगों को में दखाएंगे, उनका body fat 30 से 40 से 50 से वो बेली के workout करते रहते हैं, मतलब CT ups करते रहते हैं, leg raise करते रहते हैं, नीर रंचेस लगाते रहते हैं, पता नहीं क्यों करते हैं, आप जब ही train करते हैं, आप अपने muscle को train करते हैं, fat को नहीं, आपका जो पेटे उसको बड़ा है, वहाँ पे fat बहुत सारे श्टोर है, आप पहले उसे drop कीजिए, फिर लगाए बेली के workout, 5. Eating too much calorie और too much less calorie, बहुत सारे लोग हैं, दोस्तों आपको simple सा पता है, अगर आप ज़्यादा calorie लेंगे, तो अभी असलिए आपका fat जो है, वो increase करेगा, और आप कभी भी आपके goal के पास नहीं पहुंच सकते हैं, और जो भी less calorie यूज़ कर रहे हैं, और सोच रहे हैं कि मैं अगर बहुत सारे कम calories लूँगा, तो मैरा fat loss हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं, दोस्तों, जब भी आप बहुत ही low calorie diet पे जाते हैं, तो आपका body, जो metabolic rate है हुआ, और आपको थोड़ा भूख लेगना लेगता है, और आप यहाँ पे लो, इतना low calorie में जाते हैं, तो आ आपको लालची नहीं होना है, मतलब लालची होकर मैं ज्यादा deficit में चला जाओंगा, तो ज्यादा fat loss कर दूगा, यह जो सोच है आप दिमाज से हटा लीजे, पर 6 है, not lifting weights, दोस्तों, बहुत सारे लोगों को देखा हूँ कि जो fat loss करने में आते हैं जीम में, वो weight को उपर ध ध्यान रहता है, cardio, वो जाएंगे cycling करेंगे, treadmill में भागेंगे, weight training और resistance training के बारे में वो सोचते नहीं है, पता नहीं क्यों, but आपको अगर fat loss करना है, आपको बहुत सारे focus देना पड़े गया weight training में, आप compound moment, जो है deadly bench press scores, इसको बहुत ही तरीक से ध्यान में रखना चाहिए, अगर आप serious है fat loss goal के लिए, verse 7, not eating enough protein, दोस्तों बहुत सारे लोग ये mistake करते हैं कि बहुत ही low calories में चले जाते हैं, calorie deficit भी create करते हैं, but उनका meal में protein बहुत ही कम रहता है, जिसके कारण उनका fat loss तो होता ही नहीं, और muscle loss हो जाता है, दोस्तों अगर आपको fat loss करना है, तो obviously आपक muscle gain होगा और fat drop होगा, number 1, too much workout, दोस्तों बहुत सारे लोग है, बहुत ही workout करते हैं, ताकि जल्दी से जल्दी fat loss कर लेंगे, ये मैं पहले से भी बोल चुका हूँ कि workout में, training में आपको लाजची नहीं होना है, अगर आप सोचते हैं कि ज्यादा workout करना, ज्यादा muscle gain करना, ज् stress में जा सकते हैं, ज्यादा आपके testosterone drop हो सकते हैं, आपके muscle loss हो सकते हैं, बहुत सारे reason हैं, आप अगर चाहते हैं कि fat loss करें, तो एप proper schedule बनाएं, जिसमें weight turning हो, जिसमें थोड़ा बहुत कैडियो भी हो, तो आपको सुबह और साम दोनों टाइम जाएं के ज़र होतने, ये की fat, वो अपने food को track नहीं करते हैं, ठीके, आप अगर आपके goal के pass पहुंचने चाहिए, तो आपके food को track करना पड़ेगा, आप क्या खा रहे हैं, कितने amount में खा रहे हैं, कितने आपको calories है, वो measure नहीं करते हैं, बस मैं इतना खा लिया, मेरा हो गया, 16 सा calorie, 18 सा calorie, बट अगर आप उसको measure करना है, मैं आपको guarantee देता हूँ, वो calorie आपका ज्यादा होगा, कम नहीं होगा कभी, तो आप कभी measure नहीं करते हैं, आप try नहीं करते हैं, सोचे हैं कि यह मैं खा लिया, यह खा लिया, बस आज fat मैं मितलब इतना एलिया, protein इतना लिया, मगर आप कभी chart नहीं बन आपका avocado में है, जो आपका peanut में है, जो आपका olive oil में है, जो उसे अगर लेते हैं, तो आपका fat जो है, वो burn होगा guys, आप यह मान के चलिए, अगर आपको fat loss करना है, तो आप healthy fat को add किजिए अपने type पे, last is having unrealistic expectation, दोस्तों बहुत सारे लोग हैं, जो जिनका जो सोच है, कि fat loss मे जो आपको fat loss करना है, उसको time दीजिए, उसको सही workout follow कीजिए, ऐसा नहीं, बहुत सारे जिम में मुझे लोग मिलते हैं, जो एक मेने में fat loss करना है, दो मेने fat loss करना है, यह जो unrealistic number है, उसको mind से ठेके, ठीके, fat loss ना जल्दी नहीं होता है, या muscle gain भी इतना जल्दी नहीं होता ह अगर आपको goal है, तो उसे time कीजिए, हो सकता है, 6 मेना हो सकता है, 8 मेना हो सकता है, एक साल भी क्योंना लगे, आप उसमें focus कीजिए, आप उसमें फोकस कीजिए, आप उसमें फोटो देखते हैं की transformation before, after, एक महीन में, दो महीने में, तो उसको देख के बहुत सारे लोग क्य नहीं होगा, हमसे नहीं हो पाएगा, एक से dead pound, fat को drop करें, जो कि एक realistic number है, तो आप जरूर अपने goal के पास पहुन सकते हैं, तो यही था कुछ information हमारे चैनल के तरफ से, आप लोगों के लिए बहुत सब reason है, आप इसी के लिए बहुत नहीं पारे, अगर आप सभी को track करें, सभी को जाने ठीक से, तो आप पहुन सकते हैं, जरूर पहुन सकते हैं, मैं आपको बोल देता हूँ, आपको proper nutrition और exercise जो है आपका उसको follow करना है, ज्यादा लाजची नहीं बनना है, हमारे चैनल को like, subscribe और share भी कीजिए, आगे बहुत सारे वीडियो आते रहेंगे, तो ऐसा